तो हालो सुजेंट्स वेलकम टो एमेस्क लास देगे एकसरसाइज तो थर जी है हमारे पास लास्ट इसकी वह हम आज कर रहे हैं तुछ कोशन्स जो हैं एकसरसाइज के इंपोर्टन वह कर लेते हैं हमने फॉर्मला तो कल देखी लिया था ठीक है उस पर बेस हम कोशन करते हैं तो कॉशन नंबर हमारे पास जो है सेकिंड से स्टार्ट कर रहे हैं देखे स्टुडेंट डी स्कॉयर प्लस ठीडी प्लस टू इंटू वाई बराबर एकस साइन एकस यह आपका पास कोशन है ठीक है आप तो यहाँ पर क्यों फैस को देखकर पहचानो कि हमें कौन सा वाला ऑन ला लगाना है ठीक है यहाँ पर X और sin X क्योंकि एक्जाम के अंदर ऐसा तो है नहीं कि आपके पास यह आएगा लिखा रुआ हुआ यह थर्ड f से आया है यह थर्ड a से आया है ठीक है यहां तो आपको इसी को देखके पहचानना होगा कि हमको यह question कैसे solve करना है अब यहां पर q of x का मान दे रहा है x sin x x sin x का मतलब हुआ कि x के साथ में कोई function है x का ही ठीक है तो इस तरह से हमको start करते है तो हम देखिए आप सबसे पहले हम जो term है वो लेके चल रहे हैं तो देखिए term क्या क्या है हमारे पास इसको solve करते हैं x sin x को यहां पर साइट समिकन बनाते हैं तो साइट समिकन बनाने पर क्या होगा m² प्लस 3m प्लस 2 ठीक है equal to 0 m² प्लस 3m प्लस 2 बराबर 0 तो m का जो मान है वो m का मान की जा हो जाएगा अक पास ब्रेक कर लो इसको मल्ली प्लस 2m प्लस 2 बराबर 0 ठीक है एम कॉमन एम प्लस 2 प्लस 1 एम प्लस 2 यहां की वैल्यू जाए आग प्लस 1 और m प्लस 2 और एम की वैल्यू दो वही एम एकओल टू मयनस 1 एंड माइनस टू तो तो सीएफ क्यों आपका सीवन एकवार माम साइक्स पलस C2 पर मानस टूँ एकस ठीक हैं सीवनीपला मानस एकस प्लस शीवेट यपावार मायनस के 2 एकस तो हमाने पास जो ट्रम है वो CF की आ चुकी है अब PI निकालना वागी है तो PI कैसे निकलेगा आपको पता है X की जो term आ रही है X के लिए तो F of D को नीचे ले लेते हैं D square plus 3D plus 2 और साथ में आता है X into sin X और इस तरह की form को निकालने के लिए हमाँ बस जो formula है वो है कि X को आगे ले जाओ और इस पूरे का एक बार PI निकालो sans के लिए ठीक है plus differential कर दो ठीक है इस पूरे का differential करने के लिए इस वाली form से differential होगा नहीं अच्छे से ठीक है हम इसको break वाली form बना जाते हैं यानि कि D plus 1 और D plus 2 ठीक है उससे ही लिए हो जाएगा राइट और साथ में क्या जाएगा sin X ठीक है इसको solution करना है हम अब पस PI निकल के आ जाएगा तो देखे जान से sin सा करना है तो D square जाएबर क्या रहा जाएगा minus के 1 ठीक है X ऐसे कैसे D square जाएबर minus 1 plus 3D plus 2 ठीक है A form है और sin X आज़े चली रहा है प्लस अब सा करना है में differentiation ठीक है तो differentiation के रहे क्या values है देखे आप D plus 1 और D plus 2 ठीक है तो समक्राइल सकते है differential के लिए हम इसको आशी बनों में तोड रहे है तो 1 upon D plus 1 minus 1 upon D plus 2 तो कोई दिक्कत नहीं है यह value easily वाइफ टम बना देगी जोगि D plus 2 पर आएगा D plus 2 में से D plus 1 minus करेंगे देखो यहाँ पर D plus 2 minus कोगा D plus 1 ठीक है अब नीचे फर्म क्या हो जाएगी D plus 1 और D plus 2 ठीक है अब D cd cancel हो दो में से 1 गया तो 1 वाइफ टम वही बन जाएगी तो आप देखते हैं मैंसे में आएफ इंटू 2 में से 1 क्या तो 1 3D plus 1 sin x इसका डिफेंशन करते हैं D plus 1 का 1 upon में तो क्या जाएगा minus के 1 upon D plus 1 का स्क्वाइर ठीक है भाइ एकस स्क्वाइर लिट्टा मुझा जाएगी अच्छा करोगे तो मैंस मैंस प्लस 1 upon D plus 2 का होल स्क्वाइर ठीक है और यहाँ जाएगा sin x आप दोनों के लिए अलब लग काम करवा देंगे sin x का तो यहाँ पर देखो 3D plus 1 आ रहा है तो उपर क्या करें 3D minus 1 upon 3D minus 1 और यहाँ पर 3D plus 1 से multiply करें ठीक है और यहाँ पर क्या करें चिन प्लस मैंस मैंस 1 upon D plus 1 तो D square plus 1 plus 2D और साथ में क्या जाएगा sin x और यह तो रहेगा plus का 1 upon D square plus 4 plus 4D ठीक है और साथ में क्या जाएगा sin x ठीक है पर दिक्कर नहीं तो आप देखिए यहाँ पर उपर तो रहेगा 3D minus 1 ठीक है और नीची क्या जाएगा दोनों का multiply यानिकी 3D का square whole square minus 1 का square ठीक है और साथ में क्या जाएगा sin x ठीक है और यहाँ पर sin x में भी क्या करोगा आप d square जाएगा पर minus 1 और यह जाएगा plus 1 ठीक है प्लस में जाएगा यहाँ पर 2D ठीक है और यहाँ जाएगा आप पर sin x और यह जाएगा d square जाएगा minus 1 plus 4 plus 4D इस डाएगा sin x ठीक है पर रिकर नहीं तो 3D minus 1 9D square 9D square minus 1 यहाँ इनकी 9 into minus 1 और minus 1 और यह जाएगा आप परस 1 से 1 कैंसे 1 upon 2D 1 upon 2D into sin x और यह जाएगा आप परस 3 plus 4D into sin x ठीक है minus 9 minus 1 minus 10 हो जाएगा ठीक है minus के 10 और 3D sin x यहाँ जाएगा 3 के साथ D का करेंगे तो एबर क्या होगा अपकलन तो यह जाएगा आप परस 4x और minus के sin x ठीक है 3 cos x तो minus के sin x और यह जाएगा समाकल समाकल क्या होता है minus के cos x होता है ठीक है तो minus minus plus 1 by 2 cos x और यहाँ पर देखो यहाँ पर जो term है वो multiply करनी पड़ेगी उपर नीचे 3 minus 4d नीचे हो जाएगा 9 minus 16d square ठीक है तो यह term तो ऐसे हो जाएगी minus के x अपॉन 10 3 cos x minus के sin x और प्लस 1 by 2 cos x और यहाँ पर नीचे हो जाएगा 10 square जाएगा minus 1 तो minus minus 16 और 9 25 हो जाएगे 25 और यहाँ पर 3 sin x और minus के 4 cos x च्योंकि यह पूरा आपको जाएगा च्छिक है तो यह पूरा आपको क्या हो जाएगा pi राइट पूरा क्या हो जाएगा pi फॉर्म समय आगई आपको च्छिक है और y का मान निकालना है तो क्या हो जाएगा भई cf plus pi कर देंगे कोई दिक्कर नहीं ठीक है cf plus pi हम इस पर कर देंगे और हमारे पास term जो है वो clear हो जाएगी cf पीचे दे रखा है हमको निकाला था pi हे रहा जीक है समय आगा होगा आपको इसक्षण कोई दिक्कर तो नहीं और क्रशन देखते हैं इसमें क्रशन जो है हमारे पास इस साइस का और 7th 8th क्रशन देख थे वो important है जीक है d2y upon d2 minus 2 dy upon dx plus y बरावर x e की पावर x और sin x चीक है तो यह तो तर्म हमारे पास d square y upon square इसमें हमारे पास बनाते हैं खोशन की स्वार करते हैं तो d square minus के 2d plus 1 into y बरावर x e की पावर x sin x आप देखो आपकी ओफेक्स में तीन टर्म वे रही है तो इसी तरह सॉल्व करते हैं तो साइस समिकंड क्या हो जाएगी m square minus के 2m plus 1 equal to 0 तो m यहां पर जो बनेगी वो शीध है चाहिए सुद्स से बनेगी तो minus के b m के लिए निकाल लिए हमेर को minus के b यानकी plus के 2 हो जाएगा प्लस minus underd square 2 square minus के 4ac ठीक है यानकी जो अंदर टर्म है वो 0 हो जाती है 2 into 1 ठीक है तो value same same आ जाएगी यहां पर 2 आ जाएगा यानकी 2 upon 2 यानकी 1 तो m बराबर 1 and 1 दो value कैसी आएगी same आ जाएगी या फिर आम इसको कर सकते थे m minus m ठीक है बचिए m minus 1 का whole square तो बन जाता है यह तब यह उससे हो जाता ठीक है या फिर इसको m minus 1 का whole square बराबर 0 तो m बराबर क्या जाता 1 and 1 उससे भी हम solve कर सकते हैं ठीक है फिर इककर नहीं तो cf क्या निकल क्या जाएगा मारे पास c1 plus c2 x और e की पावर x ठीक है clear अब pi निकाल लेते हैं तो pi निकालने के लिए 1 upon d square minus के 2d plus 1 और x e की पावर x और e sin x ठीक है तो पहले हम क्या करेंगे e की पावर x को solve कर लेते हैं जैसे हमने पहले को solve किया था ठीक है तो e की पावर x को solve करते हैं तो क्या होगा जहां पर d आ रहे हमें क्या जाएगा d plus 1 हो जाएगा ठीक है तो e की पावर x आ गया जाएगा जहां पर इन दोनों को मिलाकर हमें क्या मालने होगा v मालने होगा ठीक है ना फिर बात में x के लिए solve कर लेंगे तो यह जाएगा d plus 1 square minus 2 d plus 1 और plus 1 और यहाँ जाएगा x sin x तो e की पावर x अप नीशी की तरम जो रहे हो क्या रहे हो जाएगा d square plus 1 plus 2d minus के 2d minus के 2 plus का 1 ठीक है तो 2d से 2d cancel और 1 और 1 2 हो जाते हैं यह minus का 2 तो यह भी क्या हो जाएगे cancel क्या नहीं क्या रहे जाएगा 1 upon d square जाने की जो टर्म है वह थोड़ी सी short हो गई अच्छी हो गई ठीक है इसलिए हम करने में easy रहेगा तो हमारे जो टर्म हो जाएगी वह क्या मिल जाएगी 1 upon d square e की power x तो पहले काम होई चुका है उसको साइड में लिख दो ठीक है और 1 upon d square x sin x अब हम इसलिए काम करना है जैस differential करना है इसका ठीक है तो देखिए आप मारे परस क्या हो जाएगा यह की power x तो आगे है एक्स तो भी ले जाते हैं 1 upon d square किसके लिए sin x के लिए ठीक है प्लस d upon d किसका 1 upon d square का differentiation और यहां पर क्या जाएगा sin x ठीक है ठीक है पावर x into x 1 upon d square sin x के साथ में तो sin x के साथ में 1 upon d square का मुनलब क्या हुआ मोटर्म हुए हमारे पास एक तरह से minus 1 ठीक है तो minus 1 और यह sin x और अब हम करते हैं इसका अफ कलन ठीक है इसका हमें अफ कलन भी करना है तो अफ कलन क्या होता है वनपन देखो वनपन स्क्वाइर का अफ क्या होता है इसका है और फिर माइनस के 2 आगे और x की पावर माइनस के 3 ठीक है क्योंकि माइनस मंजूड जाता है तो इसमें क्या हो जाएगा माइनस के 2 upon इसको मैं नीचे ले जाता हूं तो यह हो जाएगा माइनस के 2 upon x क्यूब ऐसी यहां पर क्या हो जाएगा d cube ठीक है और sin x तो यह हो जाएगा अगपास माइनस के sin x और यहां भी क्या देगा minus 2 upon d cube d cube का मलब क्या है d square into d ठीक है तो d square में value रद्दू में यहां पर x sin x d square में value रद्दा हूं minus के 1 into d और यह जाएगा sin x ठीक है तो minus e की power x into x sin x और यह minus minus क्या हो जाएगे यह plus हो जाएगे plus 2 और 1 upon d का मलब होता है समाखल करना तो sin का समाखल होता है minus के x x मैंस फिरा जाएगा तो मैंस भाले लेता हूं और यहां हो जाएगा x e की power x sin x और यह जाएगा plus 2 cos x ठीक है तो यह हो गया आपका pi और हमारे पास cf पैस लिगा चुके हैं तो y का मान क्या हो जाएगा भई व्यापक हल जिसे हम कहते हैं cf plus pi क्या कहते हैं से हम व्यापक हल ठीक है तो क्या हो जाएगा प्रोपर मान देखिए cf क्या है हमरे पास c1 plus c2x e की power x प्लस c1 plus c2x e की power x plus प्लस की जाएगे माइस हो जाएगा यह माइस हीटम पूरी है x e की power x sin x plus 2 cos x ठीक है यह हो गया आपका अंसर क्लियर को जिक्कर नहीं आप राम से देख सकते हैं तो इस तरह से हमारे पास एससाइज है थर्ड जी वह हमने करी एससाइज सवाल करने हैं आपको जिती पैक्टिस करोगे इतना अच्छा है आपके लिए तो एससाइज जो है आपकी थर्ड वह complete हो गई है चीक है कल हम जो पढ़ेंगे वह पढ़ेंगे नेक्स एससाइज नंबर फोर चीक है ऐसे है तो यहां तक जो matter है आपके एससाइज नंबर जो फर्स्ट है पूरी पूरी थर्ड है वह आपको च्छे से आनी चाहिए कोई भ इतना ही धन्यवाद